नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है मेरे एक नए वीडियो में आज मैं लोहा बाधन बना कर देखाऊंगा पहले पात करना होगा हाप से ठोड़ा ज्यादा करना होगा हाप से और यह देखे एकी सोलाय लेना होगा और इसको हाप राउन करना होगा उस तो सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और जिसने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेना अगे इस तरह के मैं वीडियो डालता रहूंगा डाइसो के उपर वीडियो दे दिया है जा कर देख लेना इस तेलेंड में आपको गोल्ड की सभी जोलिर बना कर दिखाता हूँ वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना यह देखे प्रिंट्स हाप रन हो गया और इसको स्टेट करेंगे इसको हीड देखर स्टेट करेंगे यह देखे प्रिंट्स टेट हो गया और यह पाकतार है दोनों साइड में पाकतार सोडरिंग करूंगा पहले थोड़ा थोड़ा करके सोल्डरिंग करना होगा उसके बाद टोटाल सोल्डरिंग करना होगा अजय करेंगे दोड़ा थोड़ा प्रेखर सोल्डरिंग करेंगे यह देखें फिंस दोनों साइड हो गया इसके बाद इसके अंदर काला देंगे यह देखें फिंस इसको हम काला बोलते हैं इसको हीट देकर मिडिल में देदेंगे यह देखें फिंस इस तरह करना होगा और यह देखें धागा इसको इस तरह बाद ना होगा यह देखें फिर इसको पूरा करना होगा उसके बाद यह पेलून है लोहे का इसको गोल करना हो देखें किस तरह बहुत आसानी से अधाए प्रश्च कोई दिक्कत नहीं है बहुत ही अच्छे से हो जाएगा किश्च करते का इसको प्राद बढूब देखें किस तरह बहुत है इसको इसको अच्ने किश्च कर दोच्च करते बहुत है इसको जए जएगा ये देखे फेंस हो गया इस तरह होता है मैं करता हूँ इस तरह और ये बात से दो फूल ठोकाई करूंगा ये देखे फिंस ये डाइस है और ये आप काटाई भी दे सकते है काटाई बहुत हलका होता है इसलिए मैं ठोकाई कर रहा हूँ अजय होता है प्रिंस को काटना होगा माप के जैसा प्रिंस यह बॉल लिया है इसके उपर फूल सोल्डेरिंग करूँगा जैसा साना होगाम प्रिंस यह बॉल रहा हुआग콩 प्रेंड्स यह गॉला सी हो रहा है बॉल के नीचे स्वोल्रेरिंग करना होगा करना होगा और खॉला सी हो आजब घर रहा है बॉला सी होगा जब प्रेंग करना होगा है झाल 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 यह देखें फेंट्स हो गया इसके बाद इस तरह सोल्डर्निंग करता हूँ मैं देखें इस तरह सोल्डर्निंग करता हूँ मैं देखिए यहां पर बोच उंगी सोल्डरिंग कर रहा हूं इसको लगाने के लिए कि अuni को कर रहा हुआ कर रहा हुआ कर रहा हुआ कर रहना झाल झाल करने के बाद इसको पॉलिस छिलाई करना होगा यह देखें फ्रिंस त्यार हो गया फ्रिंस यह दो 14 ग्राम का है इससे भी हलका होता है फ्रिंस कास्टमर को वेट देखाने के बाद यह लुहा लगाऊंगा दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धेने बाद थैंक्स पर वाचिंग हस्ते रहिए मुस्कुराते करे है आपका दिन सोभाव थैंक्यू के आपको सब्सक्राइब करेंव करें